हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो में एक ज़बरदस्त और पावरफुल स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं और ये जो स्ट्रेटजी है ये आपका बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे, ये देख सकते हैं ये आपका बॉलिंजर बैंड है और इसके बेसिस पे आज मैं आपको एक ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ। और ये जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बनेगा इसका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, फाइव मिनट में कर सकते हैं, fifteen minute, one hour, one day, one week, किसी भी टाइम फ्रेम में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका इस्तेमाल आप इंट्राडे ट्रेडिंग में कर सकते हैं, बीटीएसटी ट्रेडिंग में कर सकते हैं, स्विंग ट्रेडिंग में कर सकते हैं और even short term investment purpose के लिए भी कर सकते हैं। यानी ये आपका मल्टीपर्पज ट्रेडिंग स्ट्रेटजी है जिसका मोस्टली लोग इंतजार करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सबसे पहले हमें फाइंड करना होता है कि बॉलिंजर बैंड, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये बॉलिंजर बैंड है, इसका तीन लाइन है। यहाँ पे देखिए बॉलिंजर बैंड का जो विड्थ है वो आपको चौड़ा दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे बॉलिंजर बैंड क्या हुआ, पतला हो गया, स्क्यूज हो गया, नैरो हो गया। तो यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं बॉलिंजर बैंड आपका क्या हुआ, नैरो हुआ। हमें चार्ट पे यही चीज़ फाइंड करना होता है, ये आपको जल्दी नहीं मिलेगा, लेकिन जब भी मिलेगा तो इसके बेसिस पे आप एक परफेक्ट स्ट्रेटजी या फिर ब्रेकआउट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने दो इंडिकेटर का इस्तेमाल किया, सबसे पहला बॉलिंजर बैंड और दूसरा मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, स्टडीज पे आपको जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं पहला हमने बॉलिंजर बैंड इंडिकेटर का इस्तेमाल किया, दूसरा है bollinger band bandwidth strategy का इस्तेमाल किया। इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इसके बारे में डिटेल मिल जाएगा। ठीक है, तो अगर आपके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ये अवेलेबल नहीं है या आपके ब्रोकरेज फर्म में ये दोनों इंडिकेटर अवेलेबल नहीं है, तो आपको क्या करना पता है, आपको स्विच करना है Zerodha, Upstox या फिर Angel Broking में, क्योंकि इन तीनों में ये इंडिकेटर आपको इजीली मिल जाएगा और आपके सहूलियत के लिए लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसके ऊपर और हम डिटेल से बात करेंगे, लेकिन इससे रिलेटेड कुछ पॉइंट है, सबसे पहले हम उसको डिस्कस करना चाहेंगे। तो यहाँ पे जो स्ट्रेटजी है उसका नाम क्या है, बॉलिंजर बैंड स्क्यूज ब्रेकआउट। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है नैरो, यानी बॉलिंजर बैंड जहां पे नैरो होता है उसके बेसिस पे हम क्या फाइंड करेंगे, हम ब्रेकआउट फाइंड करेंगे। ठीक है, तो ये क्या है, ये आपका एक, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड स्ट्रेटजी है और काफी सिंपल है इंप्लीमेंट करना। यानी हम आपको वैसा ही स्ट्रेटजी लेके आते हैं जिसका इंप्लीमेंटेशन आसान हो। बहुत सारे वैसे स्ट्रेटजी जिसका इंप्लीमेंटेशन आसान हो उसके ऊपर हम बात करते हैं, लेकिन उसको सिंपल तरीके से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये जो ब्रेकआउट स्ट्रेटजी है बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे, ये आपका ऑलरेडी पहले से सिंपल है, इसमें ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। आप बस इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और देखेंगे आप कि इसका इंप्लीमेंटेशन कितना आसान है। उसके बाद यहाँ पे क्या देखना पड़ता है, सबसे पहले आपको बॉलिंजर बैंड फाइंड करना रहता है, जहां पे बॉलिंजर बैंड क्या हुआ है, नैरो हुआ है, पतला हुआ है, जैसा कि मैंने आपको चार्ट पे अभी जस्ट बताया था। तो सबसे पहले आपको बॉलिंजर बैंड जब पतला हो रहा वो टाइम फाइंड करना। उसके बाद क्या, उसके बाद आपको जो दूसरा इंडिकेटर है बैंडविड्थ, वो फाइंड करना, और वो क्या होना चाहिए, बैंडविड्थ आपको नियर द लो, मतलब बैंडविड्थ का जो लोअर लाइन है बैंडविड्थ आपको वहां पे मिलना चाहिए। वो मैं आपको वापस से चार्ट पे ले जाके ये चीज बताऊंगा। उसके बाद क्या होगा, बॉलिंजर बैंड में मैंने आपको तीन लाइन बताया था। अब ब्रेकआउट कब मिलेगा, जब अपर बैंड को प्राइस ब्रेक करके ऊपर निकलेगा तो हमें ब्रेकआउट किस तरफ देखने को मिलेगा, ब्रेकआउट देखने को मिलेगा अपसाइड की तरफ। लेकिन जब ये लोअर बैंड को प्राइस ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा डाउन साइड की तरफ। तो बस आपको यही तीन चीज ध्यान में रखना है और मैं आपको रेगुलर बेसिस पे इस तरह का स्ट्रेटजी वाला वीडियो बताते रहता हूँ। बस आपको एक ही काम करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना, ताकि जब भी मैं वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। तो ये तीन चीज़ बस आपको ध्यान में रखना। और वापस से यहाँ पे हम चार्ट पे चलते हैं और इस स्ट्रेटजी को डिटेल से समझते हैं कि इसके बेसिस पे हमें ट्रेड कैसे एग्जीक्यूट करना है, कहाँ पे हमारा एंट्री प्राइस होगा, कहाँ पे एग्जिट प्राइस होगा और कहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस होगा, और इसके बेसिस पे हम ऑप्शंस और फ्यूचर में भी कैसे ट्रेड कर सकते हैं वो भी मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। बस वीडियो में लास्ट तक बने रहे। चलिए वापस से चार्ट पे चलते हैं। तो यहाँ पे हम वापस से चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये आपका निफ्टी 50 का चार्ट है, डेली चार्ट है। इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे मैं आपको और भी डिफरेंट टाइम फ्रेम का एग्जांपल बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे हम निफ्टी एग्जांपल पे आते हैं। तो सबसे पहला काम क्या है, आपको चार्ट पे बॉलिंजर बैंड जहां पे नैरो हो रहा, पतला हो रहा, वो फाइंड करना। तो यहाँ पे हमने फाइंड कर लिया, आपका बॉलिंजर बैंड यहाँ पे नैरो हो रहा। अब ये नैरो क्यों हो रहा है, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है? नैरो इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे हमें वॉलेटिलिटी कम देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको वॉलेटिलिटी ज़्यादा है, यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम है, फिर आपका आगे वॉलेटिलिटी ज़्यादा आया। मतलब प्राइस का क्या, प्राइस का नेचर है कि वो आपको मूवमेंट करेगा, बहुत देर तक प्राइस आपका नैरो होके नहीं रहेगा, उसमें मूवमेंट आएगा। मतलब यहाँ पे वॉलेटिलिटी कम हुआ है तो इसका क्या मतलब है, इसके बाद हमें ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। ब्रेकआउट चाहे अपसाइड की तरफ हो या फिर डाउन साइड की तरफ हो, क्लियर है। अब यही चीज हमें फाइंड करना और यही हमारा स्ट्रेटजी है कि इसके बाद जो ब्रेकआउट देगा वो अपसाइड की तरफ देगा या डाउन साइड की तरफ देगा, उसको हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, और ये जब ब्रेकआउट देगा तो उसके बेसिस पे हमें ट्रेड लेना है या फिर नहीं लेना, वो भी हमें डिसाइड करना। हर एक ब्रेकआउट के बेसिस पे हम नहीं जा सकते हैं ट्रेड लेने के लिए, क्योंकि कभी-कभी ये फॉल्स ब्रेकआउट भी देता है। तो उसी को हम आइडेंटिफाई करेंगे और वही हमारा स्ट्रेटजी है और इसी के ऊपर हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। ये पॉइंट क्लियर हो गया। तो यहाँ पे अब हम स्ट्रेटजी के ऊपर बात करने जा रहे हैं, सो आपको थोड़ा सा कंसंट्रेशन बढ़ाना पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान से देखना। यहाँ पे हमें सबसे पहले फाइंड करना था बॉलिंजर बैंड नैरो हो रहा, हमने नैरो फाइंड कर लिया। पहला स्टेप, पहला पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया। दूसरा, यहाँ पे हमने एक और इंडिकेटर इसका इस्तेमाल किया, वो है आपका बैंडविड्थ का, जो आपको नीचे दिख रहा होगा, और बैंडविड्थ का लाइन देख सकते हैं, ये अपर लाइन है, ये आपका लोअर लाइन है। अब यहाँ पे हमें क्या करना था, दूसरा कंडीशन क्या था, बैंडविड्थ का जो लाइन है वो आपको लोअर लाइन के पास होना चाहिए। देख सकते हैं बैंडविड्थ आपका कहाँ पे ट्रेड कर रहा, कहाँ पे मूव कर रहा, लोअर लाइन के करीब ही आपको मूव करता हुआ दिख रहा। तो यहाँ पे इसका भी क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया और इसका भी क्राइटेरिया फुलफिल कर दिया। मतलब जब भी आपका नैरो होगा बैंडविड्थ आपको नीचे में मिलना चाहिए। अगर ये नैरो हो रहा, बैंडविड्थ ऊपर मिल रहा, तो इस स्ट्रेटजी को हम वहीं पे ड्रॉप कर देंगे, यहाँ पे हम आगे नहीं बढ़ेंगे। दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। अब यहाँ पे देखिए, ये आपका बॉटम में है, लेकिन इसका डाइवर्जेंस किधर है, आप डाइवर्जेंस देखेंगे। यहाँ से आप एक सिंपल सा स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, देख सकते हैं ये आपका स्ट्रेट लाइन हुआ। तो इसका डाइवर्जेंस किधर है, डाइवर्जेंस आपको स्लाइटली अप साइड की तरफ देखने को मिल रहा है। मतलब जिस तरफ डाइवर्जेंस है ब्रेकआउट उस तरफ देगा, इसके चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। मतलब ये जो आपका रेंज बाउंड मूवमेंट है, इसके बाद हमें ब्रेकआउट किधर देखने को मिलेगा, वो हमें बैंडविड्थ बताएगा काफ़ी हद तक। ये हर एक बार सही नहीं होता, इसका आप एक्यूरेसी 80% मान के चल सकते हैं, यानी 10 में से 8 बार ये सही बताएगा और 2 बार आपको गलत भी बताएगा। तो जब गलत बताएगा उसको भी हम कैसे फिल्टर कर सकते हैं उसके ऊपर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। यानी आपको यहाँ पे टोटल कंप्लीट पैकेज मिल रहा है, बस आपको चैनल सब्सक्राइब करना और बने रहना। हम इस तरह के वीडियो रेगुलर बेसिस पे बनाते रहते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया, हमें डायरेक्शन का पता चल गया कि डायरेक्शन किस तरफ है, बैंडविड्थ का अपसाइड की तरफ है, यानी ब्रेकआउट हमें मिलेगा अपसाइड की तरफ, इसके चांसेस ज्यादा हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ब्रेकआउट का वेट करेंगे। और ब्रेकआउट कब देगा, बॉलिंजर बैंड का तीन लाइन है, अगर नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट देना होगा तो ये लोअर लाइन है, इसको ब्रेक करके नीचे जाएगा तो हमें नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पे हम ब्रेकआउट का इंतजार कब कर रहे हैं, अपर साइड की तरफ कर रहे हैं। मतलब बॉलिंजर बैंड का जो अपर लाइन है उसको ब्रेक करके उसके ऊपर क्लोजिंग देगा, तब हमें अप साइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। यानी यहाँ पे हम जो भी बात करें क्लोजिंग बेसिस पे बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे ही देखिए इसको ब्रेक करके यहाँ पे क्लोजिंग दिया तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे बन जाएगा एंट्री पॉइंट, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाई करेंगे। क्लियर। अब देखिए यहाँ पे हम टाइम फ्रेम क्या ले रहे हैं, डेली टाइम फ्रेम ले रहे हैं। डेली टाइम फ्रेम में आप क्या कर सकते हैं, स्टॉप लॉस जो मिड लाइन है उसको आप रख सकते हैं। अगर आप लोअर टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो आपको फिर स्टॉप लॉस बॉटम लाइन को रखना पड़ेगा, लेकिन डेली चार्ट है तो डेली चार्ट पे आप स्टॉप लॉस मिड लाइन को रख सकते हैं। इससे कम टाइम फ्रेम में जाएंगे तो आपको स्टॉप लॉस चेंज करना पड़ेगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस वेल डिफाइन हो गया और स्टॉप लॉस ट्रेल भी करते चलना, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यहाँ पे मिला जो कि बहुत क्रूशियल है। आपको स्टैटिक यहाँ पे स्टॉप लॉस नहीं मिल रहा, स्टॉप लॉस आपको धीरे धीरे ट्रेल भी करना है। और देख सकते हैं यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट किया, यानी प्रॉफिट बुकिंग मेरा यहाँ पे होगा, या फिर उससे पहले आपको लगता है प्रॉफिट बुक करना तो आप प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। क्लियर हो गया। अब हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, अब यहाँ पे हम आपको स्टॉप लॉस ट्रेलिंग दे रहे हैं, तो आप चाहो तो स्टॉप लॉस को ऊपर लेते जाइए, जहां पे ये ट्रेल करके हिट कर देगा वो हमारा टारगेट प्राइस होगा। नहीं तो अगला जो आपका रेसिस्टेंस लेवल है वो आपका क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। आप पीछे चल के देख लेंगे, या फिर जहां पे प्राइस आपको रुकता हुआ दिख जाए, देख सकते हैं ये रेंज है जहां पे प्राइस आपको रुकता हुआ दिख रहा है, तो आप यहाँ पे भी अपना क्या कर सकते हैं, प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ये भी आपका क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। क्लियर है, आपको एंट्री पॉइंट मिल गया। टारगेट प्राइस के लिए मैंने आपको तीन ऑप्शंस दे दिया। आइदर आप स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलिए, जहां पे ट्रेल हो गया वहां पे प्रॉफिट बुक कर लीजिए। उससे पहले प्रीवियस जो भी रेजिस्टेंस लेवल है उसको आप कर सकते हैं, नहीं तो जहां पे प्राइस आपको एक दो दिन रुका है वहां पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो।
क्लियर हो गया डेली चार्ट में। अब हम यहाँ पे इसका और एग्जांपल देखते हैं ताकि आपको और क्लियरिटी से यहाँ पे समझ में आ जाए। यहाँ पे हम वापस से CDSL पे आते हैं और देख सकते हैं CDSL के भी यहाँ पे हम वन डे के ऊपर ही बात करें, हम वापस से और भी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे भी आएंगे। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी हमें क्या फाइंड करना, जब आपका बोलिंजर बैंड नैरो हो रहा, पतला हो रहा, वो फाइंड करना। यहाँ पे देख सकते हैं पतला हो रहा। अब ये पतला हो सकता है एक दिन के लिए भी हो सकता है, दो दिन के लिए भी हो सकता है, एक हफ्ते के लिए हो सकता है और एक महीने के लिए भी हो सकता है। ये कितना पीरियड का रहेगा वो हमें नहीं पता है, लेकिन इसके बाद ब्रेकआउट किधर देगा वो हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब पहला कंडीशन सेटिस्फाई हो गया। दूसरा क्या हमें चाहिए, बैंडविड्थ हमें लोअर लेवल पे चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं बैंडविड्थ लोअर लेवल पे, और यहाँ पे देख सकते हैं बैंडविड्थ का डाइवर्जेंस कहाँ पे है। यहाँ पे भी बैंडविड्थ का डाइवर्जेंस आपका स्लाइटली अपसाइड की तरफ है। तो यहाँ पे हमें ब्रेकआउट किधर देखने को मिलेगा, अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट देखने को मिलेगा। और पहले वाले मैंने आपको ये नहीं बताया कि ऑप्शंस में कैसे ट्रेड लेना। अब यहाँ पे देखिए मैं आपको वो भी क्लियर कर देता हूँ। अब यहाँ पे देखिए क्लोजिंग हमें इसके ऊपर चाहिए था, क्लोजिंग हमें मिला है, डेली चार्ट है तो हम स्टॉप लॉस किसको रखेंगे, मिड वाले लाइन को स्टॉप लॉस रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे हम ऑप्शंस में कैसे ट्रेड करेंगे, देखिए प्राइस आपका लगभग आपका 1100 करीब ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करो, एटीएम का कॉल ऑप्शंस आप बाई कर लो। अगर अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा तो, डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा तो एटीएम ही जाना और इसका आपको पुट ऑप्शंस बाई करना है। अब स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस क्या रखना है, स्टॉप लॉस टारगेट प्राइस के लिए आपको स्पॉट को लेवल को देखना पड़ेगा। स्पॉट में यहां पे आपको लेवल देखना है, अगर ये इस लाइन को हिट कर दिया तो क्या करेंगे, हम अपना ऑप्शंस का भी जो भी ट्रेड है वहां से हम एग्जिट हो जाएंगे, वहां से हम बाहर निकल जाएंगे। नहीं तो हम यहाँ पे कंटिन्यू रहेंगे और जैसे ही मेरा टारगेट प्राइस हिट करेगा वहां पे भी हम अपना टारगेट को हिट कर लेंगे और प्रॉफिट बुक करके वहां पे हम निकल जाएंगे। तो यहाँ पे हमारा ये एंट्री पॉइंट होगा, ऑप्शंस में भी ये एंट्री पॉइंट बन जाएगा। और उसके बाद प्राइस जैसे ऊपर जाता गया, जहाँ पे हमें स्पॉट में प्रॉफिट बुक करना, वहीं पे हम ऑप्शंस में भी प्रॉफिट बुक करके निकल लेंगे। तो इस तरीके से आप एफ एन ओ स्टॉक्स में ट्रेडिंग कर सकते हैं। वैसे CDSL आपका एफ एन ओ स्टॉक्स नहीं है, लेकिन इस तरीके से आप एफ एन ओ स्टॉक्स में कर सकते हैं। इस तरीके से जो मैंने आपको निफ्टी का एग्जांपल दिया था वहां पे आप ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ मैं आपको बस एग्जांपल दे रहा हूँ, आप कमेंट में ये मत कर लेना sir CDSL F N O stocks नहीं, आपने गलत बता दिया। मैंने गलत नहीं बताया, मैं यहाँ पे आपको बस रेफरेंस दे रहा हूँ कि कैसे इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करना है। चलिए यहाँ पे मैं आपको और भी एग्जांपल के थ्रू बताना चाहूंगा। यहाँ पे हम MCX पे आते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं MCX के हमने 15 मिनट के टाइम फ्रेम का इस्तेमाल किया। अब जो इंट्राडे ट्रेडर है वो यहाँ पे आप खास ध्यान दीजिए, क्योंकि ये स्ट्रेटजी अब इंट्राडे के लिए बनने जा रहा है। वो सब तो था आप BTST कर सकते थे, स्विंग ट्रेडिंग कर सकते थे या फिर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए भी जा सकते हैं। लेकिन अगर आप इंट्राडे ट्रेडर हैं तो अब आपके लिए काम की बात आई है। यहाँ पे देखिए थोड़े टाइम के लिए क्या हुआ, बॉलिंजर बैंड आपका नैरो हुआ, ये आपका बॉटम में। अब यहाँ पे देखिए इसका जो डाइवर्जेंस है वो किस तरफ है, यहाँ पे क्लियर है, डाइवर्जेंस आपका नीचे साइड की तरफ है, एकदम क्लियर कट यहाँ पे हमें समझ में आ रहा। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, क्लोजिंग हमें चाहिए किसके बेसिस पे? बॉलिंजर बैंड का जो बॉटम लाइन है इसके नीचे हमें क्लोजिंग चाहिए, इसके नीचे यहाँ पे क्लोजिंग दिया तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट और यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल पोजीशंस लेंगे और यहाँ पे हम एटीएम ऑप्शंस की बात करें तो पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाई करेंगे। कब बाई करेंगे? अगर स्टॉक्स एफएनओ में अवेलेबल है तो, एफएनओ में नहीं है तो फिर हम नहीं करेंगे, हम फ्यूचर्स में कर सकते हैं, या नहीं तो आप चाहो तो इंट्राडे में कर सकते हो। ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद देखिए प्राइस आपका ऑल द वे नीचे गया, तो यहाँ पे आपको स्टॉप लॉस क्या रखना है, यहाँ पे हम टाइम फ्रेम 15 मिनट है, वन डे से नीचे आ गया, मतलब जो इसका अपर लाइन है वो हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। एसएल थोड़ा सा लंबा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे एसएल हिट होने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। आप चाहो तो इसको भी रख सकते हैं, लेकिन इसको रखना थोड़ा सा रिस्की होगा, इसलिए जो अपर लाइन है उसको हम स्टॉप लॉस रखेंगे। इसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइस आपका इस लेवल से देखिए ऑल द वे आपका नीचे साइड की तरफ ही गया, यानी अगर आप इस लेवल पे भी सेल करते हैं या फिर इस पॉइंट पे भी सेल करते हैं फिर भी आपको यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा और क्लोजिंग आपका इसी के आसपास दिया, यानी यहाँ पे आपको प्रॉफिट बना के दे देगा। और अगर आप इसको बीटीएसटी में भी होल्ड करते हैं तो देख सकते हैं इस लाइन को मैंने बोला था स्टॉप लॉस करके स्टॉप लॉस हिट नहीं किया, फिर आपका प्राइस बीटीएसटी या फिर स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी रख सकते हैं, तो आपको प्राइस ऑल द वे नीचे साइड की तरफ ही जाता हुआ दिखा। तो इसके बेसिस पे आप इस तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एक और एग्जाम्पल पे आते हैं और यहाँ पे हम हटसन के 15 मिनट के टाइम फ्रेम को देखते हैं। अब यहाँ पे आपको देखना है कि हमें कब इसके बेसिस पे ट्रेड नहीं लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्विंग ट्रेडिंग, इंट्राडे ट्रेडिंग या फिर डिलीवरी ट्रेडिंग कुछ भी करते हैं बॉलिंजर बैंड के बेसिस पे, तो ये चीज़ आपको समझना है। तो यहाँ पे क्या बॉलिंजर बैंड आपका नैरो हो रहा है, सबसे पहले इसको आइडेंटिफाई करना था, इसको हमने आइडेंटिफाई कर लिया। अब यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे हमें बैंडविड्थ को देखना, बैंडविड्थ का जो लाइन है वो बॉटम के करीब है, लेकिन ये आपका एकदम स्ट्रेट लाइन बना रहा है, किसी भी तरफ डाइवर्जेंस नहीं है, डाइवर्जेंस ना ही इसका नीचे साइड की तरफ है ना ही आपका ऊपर साइड की तरफ है। तो अगर आपका बैंडविड्थ का लाइन एकदम स्ट्रेट हो, जरा सा भी डाइवर्जेंस हमें देखने को नहीं मिले या फिर डाइवर्जेंस का हमें क्लियर डायरेक्शन देखने को नहीं मिले, तो क्या करेंगे यहाँ पे हम इसके बेसिस पे ट्रेडिंग करना अवॉइड करेंगे, यानी इस स्ट्रेटजी को यहाँ पे हम इस्तेमाल नहीं करेंगे। और उसके बाद देखिए वॉलेटिलिटी आया, मार्केट आपका नीचे साइड की तरफ गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डाइवर्जेंस हमें कब देखने को मिला, डाइवर्जेंस हमें ऊपर साइड की तरफ देखने को मिला कब, यहाँ पे, यानी यहाँ पे हमें डाइवर्जेंस आपका अप साइड की तरफ देखने को मिला। अगर आप चाहो तो यहाँ पे भी आप एंट्री ले सकते हो और इसके बाद आप मोमेंट उम्मीद कर सकते हो कि ये अप साइड की तरफ जाएगा, लेकिन इसके बेसिस पे ट्रेड करना थोड़ा सा रिस्की है, इसलिए इस सिचुएशन में आपको क्या करना, सिंपली अवॉइड करना, ट्रेड नहीं करना है। एक दिन अगर आप ट्रेड नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, वैसे भी बहुत सारा स्ट्रेटजी है, इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे ऐसे कंडीशन में आपको ट्रेड नहीं करना। तो मैंने यहाँ पे आपको क्या बता दिया, सारा कुछ, कब ट्रेड नहीं करना, कब ट्रेड करना, कब आपको डायरेक्शनल ट्रेड करना, कब आपको इंट्राडे ट्रेडिंग करना। इसका इस्तेमाल आप किसी भी टाइम फ्रेम में कर सकते हैं, चाहो तो 5 मिनट में कर सकते हो, 15 मिनट में कर सकते हो, 30 minute, 1 day, 1 hour, 1 week, किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं। बस आपको दो चीज़ फाइंड करना है, क्या फाइंड करना है, बॉलिंजर बैंड नैरो होना चाहिए, उसके बाद आपको बैंडविड्थ लोअर लेवल पर मिलना चाहिए और बैंडविड्थ में हमें डाइवर्जेंस होना चाहिए। वो डाइवर्जेंस चाहे इस तरह का अपसाइड की तरफ हो या फिर इस तरह का डाउन साइड की तरफ हो, थोड़ा बहुत भी डाइवर्जेंस होना चाहिए। वो डाइवर्जेंस हमें दिखाएगा कि जो इसका जो ब्रेकआउट होगा वो किस तरफ हमें देखने को मिलेगा। सो उम्मीद करते हैं ये आपको जबरदस्त स्ट्रेटजी समझ में आ गया होगा। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए ताकि हम इस तरह के वीडियो रेगुलर बेसिस पे आपके लिए बनाते रहे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।